नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए Machine Learning के अंदर यूनिट टू में आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ, linear regression versus logistic regression. Unit two के अंदर जो Regression आपका टॉपिक है उसके अंदर linear regression versus logistic regression के बारे में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, जिसके बारे में हम वन बाय वन पढ़ेंगे कि सबसे पहले ये देखेंगे कि linear Regression क्या है, क्यों यूज में लिया जाता है, किस तरीके से हम Machine Learning में इसको यूज लेते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि linear Regression एक most important simple machine learning algorithm है जो पर्टिकुलर सुपरवाइज लर्निंग टेक्निक्स के लिए हम उसको, अ, Regression प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज में लेते हैं। सो linear Regression के अंदर मैंने आप लोगों को बताया जो कंटिन्यूअस डिपेंडेंट वेरिएबल के साथ में और इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ में काम करता है। इसके अंदर सुपरवाइज लर्निंग टेक्निक्स और Machine Learning की कुछ सारी एल्गोरिथम्स होती हैं जो पर्टिकुलर लेबल डेटा होता है, डेटा सेट होता है, प्रिडिक्शन डेटा सेट होता है, उन Regression प्रॉब्लम्स को, Logistics Regression प्रॉब्लम्स को, क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स को, इन सारी प्रॉब्लम्स के बारे में हम देखते हैं और इन्हीं चीज़ों से हम यूज करते हैं। तो इन्हीं चीज़ों के साथ में हम देखेंगे कि regression and logistic regression testing, अ, और एल्गोरिथम किस तरीके से काम करते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं linear regression and logistic regression are the two famous machine learning algorithms which come under supervised learning techniques. Since both the algorithms are of supervised in nature, hence these algorithms used label database to make the predictions, but the main difference between them is how they are being used. The linear regression is used for solving regression problems, wherever logistic regression is used for the solving classification problems. The description of both algorithm is given below along with different tables. दो तरीके की इसके अंदर दो टेबल्स होती हैं। कौन-कौन सी टेबल्स होती हैं उनके बारे में हम देखते हैं। एक होती है इंडिपेंडेंट वेरिएबल की, एक होती है, दूसरी होती है linear Regression के साथ में independent variable and dependent variable के साथ में ये चीज़ें होती हैं। तो इसके अंदर क्या करते हैं हम, सबसे ज़रूरी, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि linear Regression, linear Regression के बारे में क्या करते हैं। मेरे पास में दो, एक ये होता है एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे मेरा एक ग्राफ जनरेट करता हूँ, जो वाई एक्सिस ज़ीरो पॉइंट है, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में होता है एक्स और वाई। जब <clears throat> इसके अंदर क्या होता है कि एक लाइन प्रिडिक्ट करते हैं, ये जो एक लाइन प्रिडिक्ट करते हैं, इस लाइन को इसके अंदर एक्स एक्सिस पे ज़ीरो पॉइंट पे ये क्या होते हैं, पॉइंटिंग होते हैं, और यहाँ पर वाई एक्सिस पे पॉइंटिंग डिक्लेयर करते हैं, कोई भी पॉइंट लेते हैं, इसको दोनों को क्या करता है, क्रॉस ओवर करता है। क्रॉस ओवर करता है, इस चीज़ को क्या बोला जाता है, स्ट्रेट लाइन बोला जाता है। इस चीज़ को क्या बोला जाता है, स्ट्रेट लाइन बोला जाता है। जो पर्टिकुलर प्रिडिक्ट करता है y can exceed zero and one range, zero और वन रेंज के बीच को ये क्या करता है, एक्सीड करता है इस रेंज को, जिसको क्या बोला जाता है, Linear Regression बोला जाता है। एक होता है Logistics Regression. Logistics Regression के अंदर क्या होता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के और वाई डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, जो पर्टिकुलर जीरो एक्सिस से लेकर के वन के बीच में क्या होता है, जो इसके अंदर क्या होता है, एक्स एक्सिस के अंदर पॉइंट जीरो से स्टार्ट करके ये एक्स एक्सिस पे पॉइंट जनरेट होते हैं, कोई भी एक्स एक्सिस पॉइंट्स होते हैं जो एक्स एक्सिस कोऑर्डिनेटर्स पे जनरेट होते हैं। एक ही वाई एक्सिस कोऑर्डिनेट होता है तो वाई इक्वल टू क्या होता है, वन लेते हैं। वाई इक्वल टू वन लेकर के हम कोई भी पॉइंट जनरेट करते हैं, जब जब ये पॉइंट जनरेट करते हैं तो यहाँ पर भी कुछ एक क्रॉस ओवर प्रोडक्ट्स जनरेट होते हैं। जब इन दोनों के बीच में क्या होता है, एक एस कर्व, एस शेप में एक कर्व बनाते हैं, जो ये एस शेप में जो कर्व बनता है, जो यहाँ पर जो स्लोप लेता है, इसको बोलते हैं predicted y, y lines within zero and one range, जिसको क्या बोला जाता है, Logistics Regression बोला जाता है। क्या बोला जाता है, Logistics Regression बोला जाता है। अब इसके अंदर, इसके अंदर, इसके अंदर जब हम किसी भी चीज की बात करते हैं तो क्या होता है कि Linear Regression क्या होता है, सबसे पहले इसी चीज के बारे में बात करेंगे। Linear Regression क्या होता है, linear regression is one of the most simple machine learning algorithms that comes under the supervised learning techniques and used for solving regression problems. Number two point क्या होता है, it is used for predicting the continuous dependent variable with the help of independent variables. Dependent और इंडिपेंडेंट वेरिएबल की हेल्प से इसको हम क्या करते हैं, प्रिडिक्ट करते हैं। इसके अंदर दूसरी चीज हम देखेंगे तो दूसरी चीज क्या होगी कि इसके अंदर नेक्स्ट पॉइंट होता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, जो पॉइंट क्या होता है, ये होता है the goal of the linear regression is to find the best fit line that can accurately predict the output for the continuous dependent variable. Continuous dependent variable. दूसरा क्या होता है, if signal independent variable is used for prediction then it is called simple linear regression, and if there are more than two independent variable then such regression is called a multiple linear regressions. Next point में क्या होता है, by finding the best fit line algorithm establish the relationship between dependent variable and independent variable, and the relationship should be of linear nature. Linear nature. The output of the linear regression should only be the continuous value such as price, age, salary, etc. The relationship between the dependent variable and independent variable can be shown in below image. इसके अंदर सपोज एक मेरे सामने एक ये चार्ट है जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के साथ में ये क्या है, मैंने कर्व को क्या लिए रखा है। इसके अंदर एक होता है एक्सपीरियंस, दूसरी है सैलरी। ये एक्सपोनेंशियल वृद्धि हो रही है। सपोज टू ईयर एक्सपीरियंस पे यहाँ पर forty thousand, four year experience पे sixty thousand, six year experience पे eighty thousand, eight year experience पे वन लाख, टेन ईयर एक्सपीरियंस पे वन पॉइंट टू लाख। इस तरीके से कंपोनेंट ही बढ़ रहा है। तो इसके अंदर जब ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये नोड्स जैसे जैसे ईयर ऑफ एक्सपीरियंस बढ़ रहा है वैसे वैसे क्या हो रही है, सैलरी इंक्रीज होती जा रही है। वैसे वैसे नंबर ऑफ एम्प्लॉयज की सैलरी क्या हो रही है, इंक्रीज होती जा रही है। जो पर्टिकुलर एक किसी स्ट्रेट लाइन से, इसको ये क्या है, स्ट्रेट लाइन है, इससे क्या करता है ये, इसको वाई एक्सिस सैलरी है वो डिपेंडेंट वेरिएबल के साथ में, एक्स एक्सिस जो एक्सपीरियंस है इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ में, उसको एक पर्टिकुलर लाइन से मिलाते हैं और इस लाइन को क्या बोलते हैं, Regression लाइन। इस लाइन को क्या बोलते हैं हम, Regression लाइन बोलते हैं। In the above image, In the above image dependent variable is on y axis salary and independent variable is on x axis experience. The regression line can be written, क्या लिखता है, y equal to A zero plus A one x plus sigma. इसको हमेशा इसी तरीके से इक्वेशन के रूप में लिखते हैं। अब इसी तरीके से आगे जब हम चलते हैं तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं वेयर जहाँ पर A zero and A one are the coefficient and sigma is error than terms. Another terms क्या होता है, Logistics Regression. Logistics Regression क्या होता है, Logistics Regression के अंदर हम क्या काम करते हैं, पर्टिकुलर जब हम किसी भी चीज़ को यूज में लेते हैं तो हमारा होता है logistic regression is one of the most popular machine learning algorithm that comes under supervised learning techniques. Logistic regression supervised learning techniques के थ्रू फॉलो होता है। It can be used for classification as well as for regression problems, but mainly used for classification problems. दूसरा होता है logistic regression is used to predict the category categorical dependent variable with the help of independent variables, with the help of independent variables. Next है the output of the logistic regression problem can be only between then 0 and 1. Next है logistic regression can be used where the probabilities between two classes is required, such as whatever it will rain today or not, either 0 or 1, true or false. Next, logistic regression is based on the concept of maximum likelihood estimation. According to the estimation, the observed data should be most probable. And next one is, in logistic regression, we pass the weighted sum of the input through the through an activation functions can map value in between 0 and 1. Such activation function is known as the sigmoid functions, and the curve obtained is called as sigmoid curve and S curve. Consider the image like x axis और x axis और y axis के बीच में एक ग्राफ जनरेट हो रहा है जो जीरो पॉइंट से क्रॉसओवर हो रहा है, जिसके अंदर x axis points पे कुछ नोड्स जनरेट हो रहे हैं। वाई एक्सिस पॉइंट पे y इक्वल टू वन से रिप्रेजेंट कर रहा है, then ये पॉइंट्स रिप्रेजेंट हो रहे हैं। ये y equal to zero point five point से रिप्रेजेंट हो रहा है, तो यहाँ पर भी कोई पॉइंट्स जनरेट हो रहा है। तो यहाँ से जब यहाँ से जब पर्टिकुलर किसी भी पॉइंट्स को हम जनरेट करते हैं तो ये एक पॉइंट क्रॉस और point x axis, x and Y axis के साथ में क्या हो रहा है, जीरो पॉइंट थ्री पे जनरेट हो रहा है, एक जीरो पॉइंट फाइव पे जनरेट हो रहा है, एक जीरो पॉइंट एट पे जनरेट हो रहा है और एक वन पे जनरेट हो रहा है। ये इस तरीके से पॉइंट जनरेट हो रहे हैं। तो जीरो पॉइंट थ्री पे, जीरो पॉइंट फाइव पे, जीरो पॉइंट एट पे और फिर वन पे ये क्रॉस ओवर पॉइंट्स। तब इनको सबको जब मैं मिलाऊँगा यहाँ से जीरो पॉइंट से, तो इस तरीके से ये एक क्या बनेगा, एस कर्व बनेगा। क्या बनेगा, एस कर्व बनेगा, जिसको हम सेंटर में वन और जीरो के बीच में एक सेंटर मार्जिन लाइन क्रिएट करते हैं हम। जो सेंटर मार्जिन लाइन होती है उसको क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड वैल्यू बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, थ्रेशोल्ड वैल्यू बोला जाता है। इसी के अंदर जब हम आगे देखेंगे तो the equation of logistic regression जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, log y upon one minus y equal to क्या होता है, B zero plus B one X one plus B two X two plus B three X three plus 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 B N X N. ये एक इसका क्या होता है, Logistics Regression का फॉर्मूला होता है जो हमेशा किसी भी फॉर्मूले के लिए काम में लिया जाता है। अब हम बात करते हैं difference between linear regression and logistic regression. Difference between linear regression and logistic regression. Linear और Logistics Regression की जब मैं बात करता हूं तो क्या क्या डिफरेंस है Linear Regression में और Logistics Regression में, दोनों में हम देखेंगे डिफरेंस। तो पहला है linear regression. Linear regression is used to predict the continuous dependent variable using a given set of independent variables. Logistic के अंदर क्या होता है, logistic regression is used to predict the categorical dependent variable using a given set of independent variables. Linear regression के अंदर दूसरा डिफरेंस क्या है, linear regression is used for solving regression problems. Linear regression, regression problem को सॉल्व करने के लिए यूज में लिया जाता है। वहीं logistic regression is used for solving classification problems. ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम के लिए यूज में लिया जाता है। इसके अंदर the linear regression we predict the value of continuous variable. Continuous variable के लिए प्रिडिक्ट करते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, in logistic regression we find the S curve.
by which we can classify the sample. और दूसरा क्या होता है, in logistic regression we predict the value of categorical variable. इसके अंदर दूसरा डिफरेंस क्या है, linear regression we find the best fit line by which we can easily predict the outputs. And next हम इसके अंदर देखेंगे तो क्या होता है, least square estimation method is used for estimation of accuracy. And इसके अंदर क्या होता है, maximum likelihood estimation method is used for estimation of accuracy. Linear regression के अंदर नेक्स्ट डिफरेंस क्या होता है, the output of linear regression must be continuous value such as price, age etcetera. Logistic के अंदर क्या होता है, the output of logistic regression must be a categorical value such as zero और वन, येस और नो। इसके अंदर अगर हम आगे देखेंगे तो Linear Regression के अंदर क्या होता है, it is required that the relationship between dependent variable and independent variable must be linear. इसके अंदर क्या होता है, in logistic regression it is not required to have the linear relationship between the dependent and independent variable. इसके अंदर क्या देखते हैं, in linear regression there may be collinearity between the independent variable. Logistic के अंदर क्या होता है, logistic regression there should not be collinearity between the independent variables. और इसी तरीके से आपका लॉजिस्टिक और Linear Regression आपका ख़त्म होता है। तब तक मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट टॉपिक लेके आऊँ, तब तक आप लोग मेरे साथ बने रहिए, सेफ रहिए और सुरक्षित रहिए। और मेरे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े और हम आप लोगों के लिए और अच्छे से अच्छे बेहतरीन वीडियो लेके आ सकें, अच्छी क्वालिटी के साथ ला सकें। तब तक नमस्कार।